नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं UGC NET Adda247 के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम केसरी पाठक है। UGC NET Re-Exam जून 2024 का रिजल्ट आउट हो गया है और इसमें सबसे बड़ा एक कंफ्यूजन बना हुआ है CATEGORY-3 Ph.D ONLY qualify जो स्टूडेंट है, क्या आप assistant professor के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। तो एक बात मैं स्पष्ट कह देना चाहता हूं कि assistant professor के लिए आप एलिजिबल नहीं हैं। अब यहां पर हम बात करते हैं कि जो ये CATEGORY-3 Ph.D ONLY ये ऐड की गई, अगर आपका क्वालिफाई हो गया है, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन बना हुआ है कि कल से रिजल्ट आया है कि ओनली पीएचडी क्वालिफाई तो हो गई है, अब हमको क्या करना है, क्या हम assistant professor के लिए एलिजिबल हैं? तो बिल्कुल आप एलिजिबल नहीं हो। अब हम बात करते हैं कि जिन भी लोगों का ओनली पीएचडी क्वालिफाई हो गया है तो आपको क्या करना है, तो केवल आप एलिजिबल किसके लिए हैं, तो पीएचडी इंटरव्यू के लिए आप क्या हैं, एलिजिबल हैं। इसके लिए अलग-अलग से आपके जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, अलग-अलग से जो स्टेट हैं उनकी यूनिवर्सिटी हैं, तो अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं तो जो यूनिवर्सिटी हैं वो अपने हिसाब से एक क्राइटेरिया फिक्स करेंगी कि आपका ओनली पीएचडी जो CATEGORY-3 क्वालिफाई हो गया है, तो एक वो क्राइटेरिया फिक्स करेंगे कि सबसे पहले वो jrf वालों को बुलाएंगे, jrf वालों के बाद वो net वालों को बुलाएंगे, और net वालों के बाद जो तीसरी नई कैटेगरी ऐड की गई है तो ओनली पीएचडी वालों को इंटरव्यू के लिए उनको बुलाया जाएगा, पीएचडी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं कि ओनली पीएचडी आपका क्वालिफाई हो गया है, अब मन में बना हुआ है कि पीएचडी हम करना चाहते हैं तो इंटरव्यू में इसके कितने मार्क्स मिलेंगे हमको। तो ये अलग-अलग से स्टेट की यूनिवर्सिटी और जो सेंटर की यूनिवर्सिटी हैं ये अलग-अलग से क्राइटेरिया फिक्स करेंगी, क्राइटेरिया फिक्स करेंगी कि कितने परसेंट आपके ओनली पीएचडी का दिया जाएगा। कुछ यूनिवर्सिटी हैं तो आपके 70% है, कुछ ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो ये बात मैं स्पष्ट कह देना चाहता हूं कि जिन लोगों का ओनली पीएचडी क्वालिफाई हुआ है वो केवल पीएचडी इंटरव्यू के लिए आप एलिजिबल हैं, ना कि आप assistant professor बनने के लिए आप योग्य हैं। अगर आपको assistant professor बनना है तो इसके लिए आपको कॉल आएगा और क्राइटेरिया फिक्स किया जाएगा कि आप इस इस यूनिवर्सिटी से पीएचडी अगर आपके क्वालिफाई है, ओनली पीएचडी CATEGORY-3 क्वालिफाई है, तो आप आकर और हमारे यहाँ पर शोध कार्य कर कर और जितने वर्षों में आपका निर्धारित पीएचडी कंप्लीट होगी और इसके बाद आप फिर assistant professor के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और जब वैकेंसी आएगी तब आपको फॉर्म भरना है और जो प्रोसेस होगा वो करिएगा और फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो एक बात मैं स्पष्ट कह देना चाहता हूं, दूसरा मन में बना हुआ है कि ओनली पीएचडी क्वालिफाई तो हो गया, अभी इसकी वैलिडिटी क्या है? तो इसकी वैलिडिटी के बारे में बात करता हूं कि इसकी जो वैलिडिटी है तो एक साल ये केवल आपके क्या रहेगी, वैलिड रहेगी, एक साल वैलिड रहेगी। ये नया आपके कैटे-, नई कैटेगरी ऐड की गई है। ये कैटेगरी 2024 में ही अभी अभी ऐड की गई है और पहली बार ये रिजल्ट के अंतर्गत ऐड की गई है। तो ये कंफ्यूजन आपका क्लियर हो गया है। अब जो काफ़ी लंबे समय से जो लोग इंतजार कर रहे थे कि नहीं मुझे पीएचडी करना है, तो अब आप अगर योग्य हैं और कोई यूनिवर्सिटी आपके पास कॉल करती है, क्राइटेरिया फिक्स करती है, तो आप जाकर पीएचडी कर लीजिए। लेकिन जिन लोगों का पहली बार में ओनली पीएचडी क्वालिफाई कैटेगरी में हो गया है, तो मैं एक बात कहूंगा कि अब 2-3 महीने बचे हैं, क्या कमी रह गई थी कि आपका jrf नहीं हुआ, तो उस कमी को पूरा करिए और jrf क्लियर करके जब पीएचडी करेंगे तो उसका अलग मजा है। तो ये थी आपकी ओनली पीएचडी क्वालिफाई कैटेगरी की क्या वास्तविकता थी, उसे मैंने बताने का प्रयास किया है। अब अगर इससे और कोई कंफ्यूजन आपको आ रहा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, जो आपके वैलिड क्वेश्चंस होंगे उनका मैं जवाब दूंगा। तो मिलते हैं इसी प्रकार नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।